नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए हम रोज़ की तरह लेकर के हाजिर हैं आपके लिए कुछ ऐसे किचन के हैक्स जिससे कि हम अपने बहुत सारे पैसे बचा सकते हैं और अपने घर को बिल्कुल क्लीन कर सकते हैं, क्योंकि दिवाली आ रही है, अगर हम अच्छे से ऑर्गेनाइजर कर लेंगे तो हमारा घर एकदम साफ़ सुथरा दिखाई देगा। तो इसके लिए हम कम समय में और बिल्कुल एक एक ही चीज़ से हम आपको बहुत सारे टिप्स बताने जा रहे हैं। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को ज़रूर पसंद आएंगे। तो चलिए फिर देर ना करते हुए शुरू करते हैं पहली टिप्स। तो पहली टिप्स हमारी है, जैसे कि इस तरह की डलिया हम ले करके आते हैं तो इसको हम सब्जी रखने के लिए लाते हैं, लेकिन हम आज एक डलिया से आपको इतने सारे ऑर्गेनाइज़र बना करके दिखाएंगे कि आपके पूरे घर का सामान एक डलिया में रखा जाएगा और आपका घर एकदम चमचमाता हुआ दिखाई देगा, क्योंकि एक सामान भी इधर उधर नहीं फैला होगा, एक ही डलिया में हम सारे सामान को एडजस्ट कर देंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरह की छोटी छोटी डलिया हर किसी के घर में मिल जाती हैं। तो चलिए फिर क्यों ना देर करते हुए हम आप लोगों के साथ में पहली टिप्स शेयर करते हैं। तो जैसे क्या होता है कि इस तरह से कोई भी आप जैसे कोई भी लकड़ी ले लीजिए, जैसे ये झाड़ू की लकड़ियाँ हैं, इनको मैंने चूड़ी के लिए बनाया था। तो चलिए इसमें हम आपको दिखाते हैं कि ये छोटी सी डलिया है, इसमें हम इसको फिक्स फिक्स कर देते हैं। चाहे इसको बेड़ा करें या तो अगर बड़ी है तो आप लंबाई में कर सकते हैं। तो इसमें हमारे क्या होगा, आप देखते रहिए, इस तरह से इसको हम रख देंगे। तो चाहें तो इसमें बर्तन भी लगा सकते हैं, जैसे थाली हो गई, प्लेट हो गई, जो भी बर्तन है वो आप इसमें ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। और इससे हमारे मतलब अलग से हमको कोई चीज़ खरीदनी नहीं पड़ेगी, बाहर से हमको कोई चीज़ नहीं लेना पड़ेगा। अगर चाहें तो जो स्टिक मिलती है मार्केट में वो ले सकते हैं, उसको आप बेड़ी में वो छोटी होती है उसको आप लगा सकते हैं, और नहीं तो घर पे भी बना सकते हैं। तो इसका वीडियो ऑलरेडी हमारे चैनल पे पड़ा है, आप देख सकते हैं इसको मैंने किस तरह से बनाया है। तो उसमें आप देख सकते हैं कि पुरानी झाड़ू से हम कितना बढ़िया ऑर्गेनाइज़र बना करके तैयार किए थे। तो देखिए इसको मैंने इस तरह से फिक्स कर दिया। अगर आपको बड़ी लगे तो इसको कट भी कर सकते हैं, लेकिन थोड़ी सी निकली रहती है तो ये हमारा सामान कोई बाहर नहीं होगा। तो चाहें तो इसमें आप बर्तन भी लगा सकते हैं, थालियाँ हो गई लग जाती हैं, नहीं तो चलिए हम आपको दिखाते हैं कि इसमें ढेर सारी चूड़ियाँ, जैसे कभी-कभी होता है कि हर तरह की चूड़ियाँ हमारे पास हो जाती हैं, ढेर सारी होती हैं, उनको हम किस तरह से ऑर्गेनाइज करें कि ऐसे रखते हैं तो ये बिखरी बिखरी पड़ी रहती हैं। तो इस तरह से अगर रख देंगे तो हमारा एक ही डलिया में हमारे सारी चूड़ियाँ आ जाएंगी। तो एक तरफ से इसको फंसा दीजिए और एक तरफ से खुला रखिए, उसके बाद में सारी चूड़ियाँ इसी के अंदर एक एक करके आप लगा सकते हैं। चाहे तो ऐसे ही भर दीजिए और नहीं तो सेट बना करके लगा सकते हैं, तो आपको ढूंढने में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो मैं आपको इसी तरह दिखा रही हूँ और ये देखने में भी सुंदर लगेगा और आपका सामान भी एक जगह इकट्ठा हो जाएगा, क्योंकि दिवाली में घर को साफ़ सुथरा करना हर किसी को पसंद होता है। तो इस तरह से हम छोटे-छोटे ऑर्गेनाइज़र घर पे बना करके, मैं तो इसी तरह से, हर किसी के पास तो इतना पैसा नहीं रहता कि हर चीज़ के लिए अपना ऑर्गेनाइज़र ख़रीद के लेके आए, और अपना छोटे-छोटे कामों से हम इस तरह से अपने काम चला सकते हैं, जिसमें हमारा एक भी पैसा नहीं लगेगा और हमारे समय की भी बचत होगी और हमारा घर भी एकदम साफ़ सुथरा लगेगा। तो आप देख सकते हैं एक ही स्टिक में कितनी सारी चूड़ियाँ आ गई हैं। अब इसको इस तरह से फंसा दीजिए और जो बची हुई हैं वो दूसरे में फंसा दीजिए। तो मैं जितनी सारी चूड़ियाँ थी सारी एक ही डलिया में आपको रख के दिखा रही हूँ। चाहे जितनी चूड़ियाँ हों आप एक डलिया में सारी रख करके अब ऊपर से चाहें तो पन्नी चढ़ा दें और पन्नी चढ़ा करके आप कहीं भी रख देंगे, अपनी अलमारी में रख लें या कहीं भी आप रख सकते हैं, जिससे कि हमारा देखने में भी सुंदर लगेगा और हमारा काम भी हो जाएगा। तो ये देखिए जितनी सारी चूड़ियाँ थी मैंने एक ही में लगा दी है। चाहे तो ऊपर से जो पन्नी होती है उसको आप चिपका देंगे या रख देंगे पन्नी में करके, तो हमारी चूड़ियाँ ख़राब भी नहीं होंगी। तो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना और अपनों के साथ शेयर भर भर के शेयर करना ताकि ये आइडिया सभी को पता चले। और इस दिवाली आप लोग भी इसी तरह से छोटे छोटे अपने जो है देखिए मैं इस तरह से अलमारी में इसको खड़ा कर दीजिए और आपका काम आसान हो जाएगा। तो हाँ, आप लोग कहाँ कहाँ से वीडियो देखते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। कभी कभी क्या होता है कि बच्चे बुक पढ़ते हैं, इधर डाल देते उधर डाल देते। तो ये देखिए मेरे बच्चे ड्रेसिंग पे सारी बुकें अपनी डाल के रखे हैं। तो चलिए हम इसी डलिया में आपको दिखाते हैं कि कितनी सारी हम इसमें बुक रख सकते हैं। तो चाहे इस तरह से रखें, नहीं तो बेड़ी करके रख सकते हैं। तो अगर बेड़ी करके रखेंगे तो इसमें बहुत कम आएंगी और हमारी जगह भी कम लगेगी। तो इस तरह से इसको खड़ी कर दीजिए और खड़ी करने के बाद में आप इसमें ढेर सारी बुकें एक साथ में रख सकते हैं। और फिर इसको कहीं भी आप अलमारी में इस तरह से रख दीजिए या ड्रेसिंग पे रख दीजिए और जब भी जो आवश्यकता हो तो उसको इस तरह से निकाल लीजिए एक बुक और आपका एक भी सामान बिखरा हुआ नहीं दिखाई देगा और बच्चे अपना काम भी आसानी से कर सकते हैं। जब सफाई करनी हो तो डलिया को इस तरह से खींच लीजिए और अपनी टेबल की सफाई भी कर सकते हैं। तो अगर अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना। तो चलिए अगली टिप्स हमारी क्या है, देखने में भी ये काफ़ी सुंदर लग रहा है, एक डलिया ही है, लेकिन अगर इस तरह से हम अपना सामान सब व्यवस्थित करके रखेंगे तो हमारा दिवाली में घर साफ़ सुथरा लगेगा। तो चलिए अगला क्या है हमारी डलिया का यूज, जैसे कि कफ होती हैं या छोटे छोटे बर्तन होते हैं जिनको रखने के लिए हम इधर उधर ढूंढते रहते हैं, ऐसे रख देते हैं। तो कभी कभी ऐसा होता है ना कि कहीं बच्चे का हाथ लगा या कहीं कोई चीज़ उठाने लगे तो कप सारी गिर जाती हैं और टूटने का खतरा रहता है। और होता है जैसे बच्चों के बॉक्स लंच बॉक्स होते हैं, उनको हम किस तरह से रखें, तो इस तरह से डलिया के अंदर आप रख दीजिए और रखने के बाद में अपने किचन में इसको एक जगह कहीं भी आप रख सकते हैं। इससे हमारा सामान बिखरा नहीं दिखेगा और ना ही हमको कहीं अलग से कोई सामान ख़रीदना पड़ेगा। मैं तो इसी तरह अपने किचन को छोटे छोटे कामों से ऑर्गेनाइज करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को ये ज़रूर पसंद आया होगा। तो देखिए इस तरह से आप कहीं भी इसको एडजस्ट कर सकते हैं। और उसके बाद चलिए दूसरी टिप्स हमारी क्या है कि सिंक में गिलास का क्या कमाल है। जैसे कभी-कभी होता है कि बर्तन धुलते रहते हैं, जो पानी के दाग होते हैं वो हमारे टाइल्स पे पड़ते रहते हैं और डेली साफ़ करने के बावजूद भी तभी थोड़ा बहुत दाग रह जाते हैं। तो उसको हम देखिए सिंक हमारी कितनी गंदी लग रही है, कितना भी साफ़ करो लेकिन फिर भी अगर हम इसको हफ्ते में एक दो बार नहीं करते हैं तो सिंक हमारी काफ़ी गंदी हो जाती है और हमारी ब्लॉक होने का डर रहता है। तो फिर प्लम्बर बुलाने का काम बढ़ जाता है और पैसा भी लगता है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एक चम्मच ले लिया है मैंने, निरमा ले लिया है। कोई भी सर्फ आप ले लीजिए, एक चम्मच जो बेकिंग सोडा होता है, मीठा सोडा, वो ले लीजिए। और ये आधा पैकेट इनो है, इसको आप डाल दीजिए। इनो से इतना अच्छा क्लीन हो जाएगा कि आपने सोचा भी नहीं होगा। तो इस तरह से इसको डालने के बाद में इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल दिए हैं और अब इसको मिक्स कर देते हैं। मिक्स करने के बाद में क्या करने वाले हैं, देखते रहिए। तो इस तरह से मिक्स करने के बाद में वाइट विनेगर हर किसी के घर में होता है तो इसमें हम दो चम्मच वाइट विनेगर डाल देंगे। और दो चम्मच डालते ही आप देखेंगे इसका रिएक्शन कितना बढ़िया होता है और हमारा जितना भी है, क्या चाहे जितना टाइल्स गंदे हों या सिंक गंदी हो और चाहे ब्लॉक हो गई हो सिंक आपकी, और इसको डालते ही आपकी सिंक एकदम साफ़ हो जाएगी और जो पाइप जाम हो जाता है, ब्लॉक हो जाता है, वो भी एकदम से साफ़ हो जाएगा। देखिए इस तरह से इसका रिएक्शन कितना अच्छा हो रहा है। तो अब आप क्या करिए, जो कोई भी आप ले लीजिए, जिससे आप बर्तन धुलते हैं वो ले लीजिए, नहीं तो जिसमें सब्ज़ी लेकर के आते हैं वो वाली जो पन्नी होती है उसको ले लीजिए। इस तरह से इसको टाइल्स के ऊपर पूरा लगा देना है, सिर्फ लगा देना है, रगड़ने की कोई आवश्यकता नहीं। आप देखेंगे बिना रगड़े ही आपकी सिंक और टाइल्स एकदम चमक जाएंगे। तो जैसे चाहे बाथरूम का हो या आपके किचन का हो या फर्श का हो, कहीं का भी टाइल्स आप इससे साफ़ कर सकते हैं। छोटी सी टिप्स है लेकिन ये बहुत काम की है और दिवाली में हर किसी के काम की है। एक बार ज़रूर यूज करके देखना, फिर मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि हमारी ये टिप्स आप लोगों को कैसी लगी। तो देखिए इस तरह से मैंने पूरे पे लगा दिया है। लगाने के बाद में इसको हम पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे, बिना मेहनत के हम इसको ऐसे ही मतलब पूरे पे लगा करके फिर इसको छोड़ देना है। और जो इस बचा हुआ है वो सिंक के बीच में हम डाल देंगे जाली के पास में, जिससे कि हमारी जो पाइप ब्लॉक हो जाती है वो भी सही हो जाएगी। तो देखिए इस तरह से मैंने फैला दिया है। फैलाने के बाद में आप देखेंगे कि बिल्कुल हमारी सिंक एकदम चमक जाएगी और हमारी पाइप भी जो ज़्यादा जाम थी वो भी साफ़ हो जाएगी। तो इस तरह से लगाने के बाद में देखिए मैं अब इसमें पानी डाल रही हूँ। जितना पानी होगा तो ये सब जाएगा तो पाइप हमारी जाम नहीं होगी और हमारी पाइप एकदम नीचे तक साफ़ हो जाएगी अपने आप ही, क्योंकि ये जो इसमें इनो और ये विनेगर है और जो बेकिंग सोडा है, इससे हमारी पाइप में कुछ भी फंसा होता है, जैसे होता है ना खाना इसमें बर्तन धुलते हैं जूठे तो थोड़ा बहुत छोटा छोटा कट चले जाते हैं, अगर जाली लगी है फिर भी कहीं ना कहीं चला जाता है, तो उसकी वजह से हमारी पाइप जाम होने का खतरा रहता है। तो इस तरह से अगर हम हफ्ते में एक दो बार कर देंगे तो हमारी सिंक जो है एकदम ब्लॉक नहीं होगी पाइप, और इस तरह से हमारे टाइल्स भी चमकते रहेंगे। तो देखिए कितना अच्छा हमारा दो मिनट भी नहीं लगता है, तुरंत साफ़ हो गई। उम्मीद करती हूँ पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना, अपनों के साथ शेयर करना ताकि सबके काम आ सके।